नरक चतुरदशी की तीसरी कथा तीसरी कथा ये है कि रंतिदेव नामक एक धर्मात्मा राजा थे उन्होंने अंजाने में भी कोई पाप नहीं किया था फिर भी जब मृत्यू का समय आया तो यमदूत उन्हें नरक ले जाने के लिए आधम के राज ने कहा कि आप मुझे पर कृपा करें और बताएं कि मेरे किस अपराद के कारण मुझे नरक जाना पड़ रहा है ये सुनकर यमदूत ने कहा कि हे राजन एक बार आपके द्वार से एक ब्राह्मन भूखा लोट गया था यह उसी पाप कर्म का फल है यह सुनकर राजा ने यमदूत से एक वर्ष का समय मांगा तब यमदूतों ने राजा को एक वर्ष की महलत दे दी राजा अपनी चिंता लेकर आरशियों के पास पहुँचे और उन्हें अपनी सारी कहानी सुना कर उनसे इस पाप से मुक्ति का उपाय पूछा तब आशी ने उन्हें बताया कि कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुरदशी का वरत करें और ब्राहमनों को भोजन करवा कर उनके प्रति हुए अपने अपराधों के लिए क्षमा याचना करें राजा ने वैसा ही किया जैसा रशीयों ने उन्हें बताया इस प्रकार राजा पाप मुक्त हुए और उन्हें विश्णू लोक में स्थान प्राप्त हुआ उस दिन से पाप और नर्ग से मुक्ति हेतू भू लोक में कार्तिक चतुर्दशी के दिन का व्रत प्रचलित है.